नमस्कार, ndtv Rajasthan देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ शिवानी मिश्रा। शुरुआत अहम खबर के साथ करेंगे। राजस्थान विधानसभा में बाबाओं को लेकर कांग्रेस विधायक श्रवण कुमार की टिप्पणी के बाद से सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने दिख रहे हैं। गुरुवार को सदन में सत्ता पक्ष की ओर से मुख्य सचेतक जोगेश्वर गर्ग और विधायक बालकनाथ ने इस मुद्दे पर श्रवण कुमार से माफी मांगने को कहा। वहीं विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने विधायक पर कार्रवाई करने तक की मांग की। हालांकि विधानसभा अध्यक्ष ने बयान के लिए विधायक को चेतावनी दी है, लेकिन इसके बाद भी सत्ता पक्ष श्रवण कुमार से माफी मंगवाने पर अड़ा रहा। सत्ता पक्ष का यह कहना था कि अगर वो माफी नहीं मांगेंगे तो सदन नहीं चलेगा। मुख्य सचेतक जोगेश्वर गर्ग ने सदन में कहा, कल सदन में एक बहुत नकारात्मक बात हुई जो बहुत आपत्तिजनक है। ऐसा लगता है कि विपक्ष ने देहात से लेकर दिल्ली तक ये तय कर रखा है कि भारतीय परंपरा, सनातन संस्कृति और बहुसंख्यक समाज की भावनाओं को ठेस पहुंचाना और उन पर अनर्गल टिप्पणी करना एक आदत बना ली है। तो कांग्रेस विधायक की साधु संतों पर टिप्पणी के बाद से ही सदन में जोरदार हंगामा देखने को मिला। विधानसभा अध्यक्ष ने विधायक को चेतावनी दी इस बयान के बाद। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी देंगे हमारे साथ संवाददाता वीरेंद्र लाइव जुड़ चुके हैं। वीरेंद्र, देखिए, इस टिप्पणी के बाद से सियासी माहौल गरमाया, सदन में जमकर हंगामा हुआ, माफी मांगने तक की बात यहां पर सामने आई, लेकिन इसके बावजूद भी दोनों ही पक्षों की तरफ से आक्रामक रुख देखा गया, एक दूसरे पर यहां बयानबाजी की गई, अनर्गल टिप्पणी जो दी गई है, इसको लेकर जो सियासी तापमान गर्म हुआ है, क्या कुछ इस पर रिएक्शन सामने आ रहे हैं?
बिल्कुल, देखिए शिवानी, आपको बताना चाहूंगा कि जिस तरीके से राजस्थान विधानसभा के अंदर आपने देखा होगा कि जो सूरजगढ़ से विधायक आते हैं कांग्रेस के श्रवण कुमार चौधरी, उन्होंने जिस तरीके से अपना बयान दिया है, कहीं ना कहीं वो बयान है वो विवादित है और उसको ध्यान में रखते हुए जिस तरीके से सदन के अंदर जो तिजारा से जो विधायक हैं बाबा बालकनाथ हो गए, उन्होंने इस पे आपत्ति जताई है। और उसके साथ ही आप देखेंगे कि तमाम जो बीजेपी के सत्ता पक्ष के जो विधायक हैं उन्होंने भी इस बयान को लेकर लगातार है विपक्ष के ऊपर हमला करते हुए दिखाई दिए। इसके साथ ही आपको बता दें कि अभी थोड़ी देर पहले ही जब जो हवामहल विधानसभा क्षेत्र से जो विधायक आते हैं आचार्य बाल मुकुंदाचार्य से हमारी बातचीत हुई, तो उस दौरान उन्होंने भी कहा कि कांग्रेस का केवल टू केवल जो सनातन धर्म है उसके ऊपर हमला करना और समाज के जो उच्च जाति होती है, जिस तरीके से अभी हाल ही के दिनों के अंदर हरीश चौधरी ने अपना बयान दिया था कि ठाकुर वाली कविता पढ़कर, उस कविता के बाद पूरे समाज के अंदर बयान को ध्यान में रखते हुए काफी विवाद भी हुआ था और उस विवाद के बाद अब जिस तरीके से एक बार फिर से कांग्रेस के विधायक ने जो बाबाओं को लेकर बयान दिया है, उससे कहीं ना कहीं कांग्रेस है अब बैकफुट पे आती हुई नजर आ रही है। लेकिन इसी के बीच में आप देखेंगे कि जो सीकर से जो विधायक आते हैं राकेश पारीक, उन्होंने कहा कि हम सनातन धर्म का, बाबाओं का सम्मान करते हैं, लेकिन जिस तरीके से श्रवण कुमार ने जो अपने बयान में कहा है वो कहीं ना कहीं एक समाज और एक वर्ग को जो कह सकते हैं कि शर्मसार करने वाला है।
जी जी
जिस तरीके से उन्होंने सदन के अंदर ऑन रिकॉर्ड कहा है कि बाबाओं ने देश का जो है जो कह सकते हैं कि बंटाधार बिठा दिया। तो इन तमाम चीजों को लेके जिस तरीके से पूरा सत्ता पक्ष विपक्ष के ऊपर हमला करता हुआ दिखाई दे रहा है और वहीं पर आपने देखा होगा कि जिस तरीके से जो सनातन धर्म से जुड़े हुए जो बाबा हैं या फिर जो तमाम जो लोग हैं, उनका साफ तौर पे कहना है कि जो कांग्रेस है वो लगातार जो बीजेपी के द्वारा है वो विरोध किया जा रहा है।
जी जी
और इसके साथ ही आप देखेंगे कि जो कांग्रेस के विधायकों के जो बयान है, कहीं ना कहीं जो आगामी उपचुनाव है उसके अंदर भी इसका नुकसान कांग्रेस को हो सकता है।
<clears throat>
और आप देखेंगे कि हरीश चौधरी ने जिस तरीके से कविता पढ़ी, उसके बाद में जो उद्योग मंत्री हैं कर्नल राज्यवर्धन सिंह, उन्होंने उस पर पलटवार करते हुए एक कह सकते हैं कि एक समाज, एक जाति को उन्होंने हरीश आचार्य ने निशाना साधने की कोशिश की।
जी
तो कहीं ना कहीं कांग्रेस की एक जो कह सकते हैं कि मानसिकता है, इन बयानों को जो है वो एक मानसिकता दर्शाती है कि किस तरीके से कांग्रेस राजनीति करती है और किस स्तर की राजनीति करती है।
जी
उसको लेके सत्ता पक्ष के जो तमाम नेता हैं वो कांग्रेस के ऊपर जो है लगातार आरोप लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं। जी।
ठीक है वीरेंद्र, आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।